हेलो गाइस, आज की जो वीडियो है वो Delhi University UG admission 2023 के ऊपर मैं बात करूंगा, BA honours English subject के ऊपर। जो बच्चे Delhi University के अंदर BA Honours English subject के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आपको कौन-कौन से एग्ज़ाम्स देने हैं। दूसरी चीज़ मैं बात करूँगा सीट्स कितनी हैं, किस कॉलेज में कितनी सीट्स अवेलेबल हैं, जनरल स्टूडेंट्स के लिए कितनी सीट्स होती हैं, एससी के लिए कितनी है, एसटी के लिए कितनी है, EWS, Kashmiri migrant, CW, PWBD, ठीक है। यहाँ पे दो तीसरी चीज़ है ड्यू के कितने कॉलेजेस ऐसे हैं जहाँ पे BA Honours English subject करवाया जाता है, कोर्स करवाया जाता है मतलब, ठीक है। यहाँ पे है एक और इम्पोर्टेंट चीज़, ये जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि सीयूईटी में हमें BA Honours अगर इंग्लिश करनी है, ड्यू से अगर हमें करनी है तो कौन-कौन से एग्ज़ाम हमें सीयूईटी के अंदर देने पड़ेंगे, ठीक है। काफ़ी स्टूडेंट्स लास्ट ईयर में आपको एक एग्जांपल देके समझाता हूँ। देखो एनटीए ने जो कहा है इस साल आप लोग मैक्सिमम जो है 10 एग्ज़ाम दे सकते हो, मैक्सिमम 10 एग्ज़ाम दे सकते हो मैक्सिमम। यहाँ पे एक चीज़ और बता दूँ, एनटीए ने ये भी कहा है आपको जिस कॉलेज में जिस यूनिवर्सिटी में जाना है उसका पर्टिकुलर बुलेटिन आप लोगों को पढ़ना है, एलिजिबिलिटी प्रोग्राम मतलब प्रोग्राम स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको खुद से रीड आउट करना है, मैं ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। एक चीज़ और, आपको फॉर एग्जांपल बीएचयू जाना है तो भाई बीएचयू का आपको बुलेटिन पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि बीएचयू का हो गया, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का हो गया, जामिया का हो गया, सबका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बहुत ज़्यादा अलग है, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। खैर मैं यहाँ बात करता हूँ जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे एक पॉइंट है, इसमें ये कहा गया है पहले पॉइंट में कि आपको एटलीस्ट एक लैंग्वेज देनी पड़ेगी, और दूसरी चीज़ इसमें लिखी है जो लैंग्वेज आप लोग दोगे उसमें कम से कम आप लोग क्लास ट्वेल्थ में वो सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपके पास क्लास ट्वेल्थ में हिंदी थी तो आप लोग सीयूईटी के अंदर हिंदी दे सकते हो। अगर आपके पास हिंदी नहीं थी क्लास ट्वेल्थ में और आप सीयूईटी के अंदर हिंदी देकर आ जाते हो, और जब आप ड्यू के अंदर अप्लाई करोगे जुलाई के अंदर, क्योंकि दोबारा से पोर्टल पर आपको अप्लाई करना पड़ता है, जुलाई में करना पड़ेगा, वो रिजल्ट के बाद करते हैं सीयूईटी के, ठीक है। जब आप ड्यू के पोर्टल पर अप्लाई करोगे तो ड्यू आपका जो है फॉर्म रिजेक्ट कर देगा और ये कहेगा कि आपने वो सब्जेक्ट क्लास ट्वेल्थ में क्यों नहीं पढ़ा और आप सीयूईटी के अंदर क्यों देकर आ गए। यहाँ पे ये लिखा है candidate must appear in the language she या ही, यानी लड़का और लड़की जो है कम स्टडी करेगा उसी लैंग्वेज में, मतलब वो आपके पास सब्जेक्ट होना चाहिए क्लास ट्वेल्थ में जो भी आप लैंग्वेज देकर आ रहे हो सीयूईटी के अंदर। दूसरी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है, दूसरी चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें बेसिकली ये लिखा है for admission to University of Delhi it is mandatory for the candidate to appear in CUET UG 2023 in those subject which she या he in appearing has passed class twelve. Basically यहाँ कहने का मतलब ये है आप सीयूईटी के अंदर जो भी सब्जेक्ट देकर आ रहे हो वो सब्जेक्ट आपके पास क्लास ट्वेल्व में होना चाहिए और पास होने चाहिए आप उसमें, ठीक है, पास होने चाहिए, फेल नहीं होने चाहिए उस सब्जेक्ट में, आप लोग पास होने चाहिए बस। यहाँ पे इन्होंने ये बोला है। लास्ट ईयर काफ़ी बच्चों ने सीयूईटी के अंदर फॉर एग्जांपल क्या है इंग्लिश सब्जेक्ट देकर आ गए, ये मैं मान लेता हूँ, सारी बात छोड़ो, पोल साइंस का एग्जांपल मान लेता हूँ, वो बच्चे क्या कर कर आए, पॉलिटिकल साइंस का एग्जाम दे दिए, ठीक है, लास्ट ईयर।
जब ड्यू के अंदर अप्लाई करा और जब उनसे सब्जेक्ट मैपिंग के बारे में पूछा गया कि आपने सीयूईटी के अंदर कौन कौन से सब्जेक्ट दिए, उन्होंने कहा मैंने पोल साइंस का दिया और भी अदर अदर सब्जेक्ट भी जो भी हैं, ठीक है। फिर उनसे आगे पूछा गया कि आपके पास ये pol science subject class twelfth में था, तो उन्होंने कहा ये नहीं था। यहीं पे उनका फॉर्म हो गया रिजेक्ट, ठीक है। यहाँ पे यही लिखा हुआ है, कहने का मतलब यही है कि आपके पास वो सब्जेक्ट क्लास ट्वेल्थ में होना अनिवार्य है, आप जो सीयूईटी के अंदर देकर आओगे। और बाकी मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रखे हैं, आप जब यूजी के अंदर Du यूजी के अंदर एडमिशन लेना चाहोगे तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है, उसे ज़रूर देख लेना। प्लेलिस्ट में आपको वीडियो भी मिल जाएगी और लिंक मैं है डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, मैंने जो है subject wise eligibility criteria DU का पर्टिकुलर मैंने Du UG admission 2020 करके प्लेलिस्ट बनाई है, आप जाकर चेकआउट कर सकते हो। सब्जेक्ट वाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको उसमें मिल जाएगा सभी कोर्सेज का, यूजी प्रोग्राम का, ठीक है। बाकी यहाँ पे इन्होंने डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स की बात करी है और बाकी एलजी आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पढ़ना है, यहाँ पे इन्होंने ये बोला है। खैर मैं यहाँ बात कर लेता हूँ, ये ड्यू का ऑफिशियल बुलेटिन है जिसमें ये चीज़ें लिखी हुई है। तो मैं आप लोगों को बता दूँ, ये जो है ऑफिशियल बुलेटिन है, इसमें एक चीज़ मैं बता दूँ, ये लिस्ट ए है, आपको सीयूईटी के अंदर अलग लिस्ट मिलती है। यहाँ पे जो है लिस्ट ए, ये ड्यू की लिस्ट ए है जिसमें यहाँ पे इन्होंने 33 लैंग्वेज दे रखी है, ठीक है। और ये है लिस्ट बी और बी वन सॉरी, और ये है बी टू। ये बी वन लिस्ट है और ये बी टू, ये डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट यानी डोमेन सब्जेक्ट, मेन सब्जेक्ट जो होते हैं, ये बी वन है, ये बी टू। अभी आप लोग कह रहे होंगे या B one B two list A ये क्या है ये सब, अब आपको समझ में आएगा, मैं आपको बताता हूँ। अब आपको यहाँ पे अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पे इन्होंने बेसिकली यहाँ बता रखा है बी ऑनर्स इंग्लिश के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें हैं। प्रोग्राम स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी में यहाँ इन्होंने लिखा है इंग्लिश फ्रॉम लिस्ट ए। आप ध्यान से देखो गाइस, मैं थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ अगर आपको दिख रहा हो। यहाँ पे इन्होंने लिखा है इंग्लिश फ्रॉम लिस्ट ए, यानी आपको इंग्लिश सब्जेक्ट देना ही पड़ेगा। अगर आप लोग क्लास ट्वेल्थ में अगर आपके पास इंग्लिश नहीं था तो आप लोग देखो सीयूईटी के अंदर इंग्लिश देकर आ जाओगे, कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो सब्जेक्ट पढ़ा होना अनिवार्य है क्लास ट्वेल्थ के अंदर। तो इंग्लिश सब्जेक्ट आपको सीयूईटी के अंदर देना पड़ेगा। अब इंग्लिश सब्जेक्ट लिस्ट ए में है या नहीं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है री, ये री आपको दिख गई होगी, ठीक है। तो ये इंग्लिश सब्जेक्ट आपको देना पड़ेगा बीए ऑनर्स अगर आप इंग्लिश करना चाहते हो। दूसरा सब्जेक्ट है यहाँ पे any two subject from list B one, तो आपको जो है दो सब्जेक्ट जो है बी वन से उठाने हैं। आप लोग समझ गए होंगे, अब आपको समझ में आ गया होगा। ये आपकी बी वन की लिस्ट है, यहाँ पे आपको दो सब्जेक्ट उठाने हैं। काफ़ी स्टूडेंट के मन में डाउट ये है, जैसे भैया हम क्या नाम है साइंस के कोर्सेज के स्टूडेंट हैं, हम बी आर्ट्स के स्टूडेंट हैं, या हम फॉर एग्जांपल मैं मान लेता हूँ कॉमर्स के स्टूडेंट हो, आपने ए, क्या नाम है इंग्लिश कभी पढ़ी नहीं, आपके पास मैं मान लेता हूँ था ही नहीं इंग्लिश, तो क्या मुझे इंग्लिश देना चाहिए? नहीं भाई, आपके पास जो सब्जेक्ट था उसी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम सीयूईटी के अंदर देकर आओ। यहाँ पे इन्होंने ये भी लिखा है केमिस्ट्री थी आपके पास, केमिस्ट्री का एग्ज़ाम दे दो यार, बिजनेस स्टडी का एग्जाम्पल दे दो, मतलब एग्ज़ाम दे दो आप लोग, लीगल स्टडी था लीगल स्टडी का दे दो एग्ज़ाम। तो यहाँ पे इन्होंने बेसिकली बता रखा है। तो यहाँ पे एक सब्जेक्ट हो गया इंग्लिश, यहाँ से उठानी है आपको, दो सब्जेक्ट यहाँ से उठाने हैं आपको बी वन से, ठीक है।
अब यहाँ पे जो है तीसरी चीज़ इन्होंने बोली है, एनी, सॉरी थोड़ा सा मैं दोबारा से कर देता हूँ। यहाँ पे इन्होंने तीसरी चीज़ बोली है any one subject from either list B one and B two. यहाँ पे इन्होंने ये बेसिकली ये बोला है, देखो एक सब्जेक्ट आपका इंग्लिश यहाँ से हो गया, दो सब्जेक्ट आपके यहाँ से हो गए, तीस जो चौथा सब्जेक्ट है आपका, जो फोर्थ सब्जेक्ट है वो या तो लिस्ट बी वन से उठा लो या बी टू से उठा लो, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। आप यहाँ से भी तीन सब्जेक्ट उठा सकते हो, यहाँ से एक सब्जेक्ट उठा सकते हो, टोटल आपको चार सब्जेक्ट करने हैं। लेकिन यहाँ जो आपका बी वन बी वन है ना, दो सब्जेक्ट यहाँ से उठाना आपका कंपलसरी है बी वन से, और एक है लैंग्वेज, ये कंपलसरी है। बाकी जो एक लास्ट सब्जेक्ट बचा है या तो बी टू से उठा लो या बी वन से, ठीक है, उसका एग्ज़ाम देना है बेसिकली, बस यहाँ पे इनका ख़त्म हो गया। बाकी यहाँ कौन कौन से कॉलेज हैं जहाँ पे बी ए ऑनर्स इंग्लिश करवाई जाती है, टोटल अड़तालीस कॉलेज हैं, फोर्टी एट कॉलेज जहाँ पे B A honours English subject का कर B A honours English subject करवाया जाता है। आर्यभट्ट हो गया, Atmaram Sanatan Dharma Bharati college, college of vocational study, Daulat Ram women college, Deendayal Upadhyay college, Delhi college of arts and commerce, Deshbandhu college, Dayal Singh college, Dayal Singh evening college, Gargi college, Hansraj college, Hindu college, Indraprastha college for women, Janaki Devi memorial college, Jesus and Mary college, Kalindi college, Kamla Nehru college, Kirorimal college. ये डब्लू का मतलब होता है गाइज यहाँ पे वुमेन, ठीक है, तो ये वुमेन के कॉलेजेस हैं। तो आप लोगों को यहाँ पे चेकआउट कर लो, अड़तालीस कॉलेज हैं। बाकी यहाँ पे अगर आप लोग ध्यान से देखोगे आर्यभट्ट के सामने इक्कीस, चौदह, आठ ये सब क्या लिखा हुआ है, ये बेसिकली जो संख्या लिखी हुई है ये सीट्स हैं, यानी यू आर यानी अनरिजर्व्ड, यानी जो जनरल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए आर्यभट्ट कॉलेज में इक्कीस सीट है, आत्माराम कॉलेज में उन्नीस सीट हैं टोटल, ठीक है, अनरिजर्व्ड कैटेगरी के अंदर। भारतीय कॉलेज के अंदर यहाँ पे इकतीस सीट हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे इन्होंने बता रखा है इकतीस सॉरी, ठीक है। बाकी आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा लिस्ट बी वन बी टू। आप लोगों को मैं दोबारा बताता हूँ, यहाँ पे यहाँ से एक इंग्लिश आपको कंपलसरी है देना, एक सब्जेक्ट यहाँ से हो गया, दो सब्जेक्ट यहाँ से हो गए, तीन हो गए, चौथा सब्जेक्ट आप या तो बी वन से उठा लो या बी टू से, ये आपकी मर्जी है। उठाने का मतलब ये है कि आपको सी यू टी में वो एग्ज़ाम देना है, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बाकी आप लोग subject wise eligibility criteria DU का देख सकते हो, मैंने ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना रखी है, प्लेलिस्ट जाकर आप चेकआउट कर सकते हो, लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगा। और बाकी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो, Instagram I'd का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।